अस्सलाम वालेकुम जी। In this lesson we are going to learn के swatches का इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है अपने designs के अंदर। So let's have a look on it. Swatches की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि I really want कि जो मेरा कंटेंट है कोटेशन प्लस ऑथर नेम, मैं इसको ज़्यादा प्रोमिनेंट करूं, मैं इनके कलर्स को चेंज करूं। सो कलर्स मैं कहाँ से लूँगा, वो मैं इसी इमेजेस में से उठाऊँगा और कुछ हम इस तरह से करेंगे कि हम इस इमेजेस में से जो कलर्स लेंगे उनको अपने swatches में ऐड करेंगे और फिर अपने swatches में से अपने कंटेंट को कलर्स असाइन करेंगे। सो ये कैसे होगा, मैं यहाँ पे शेप टूल लेता हूँ, एक स्केयर ड्रॉ करता हूँ। हम लेयर्स वाले पैनल में जाके एक और लेयर क्रिएट कर लेते हैं और उसको एक नाम असाइन कर लेते हैं swatches, और जो रेक्टेंगल अभी हमने क्रिएट किया था उसको हम इसमें प्लेस कर लेते हैं। ठीक है जी। इसमें हम अब कलर्स पिक्चर्स में से कैसे उठाएंगे? सो, अगर आप लेफ़्ट साइड पे देखें तो यहाँ पे एक और टूल का इस्तेमाल करते हैं, that is eye dropper tool. So मैंने इस रेक्टेंगल की इस जो शेप है इसको सेलेक्ट किया हुआ है, यहाँ से आई ड्रॉपर टूल पे क्लिक कर रहा हूँ और जो कलर आपने इस शेप को असाइन करना है आप उस पिक्सल पे जाके उसको क्लिक कर दें। सो, हम क्या करते हैं, यहाँ से कोई black colour, grey black colour assign करते हैं इस शेप को। ठीक है। इसके बाद जैसे हमने आर्ट बोर्ड कॉपी किया था पिछले लेसन के अंदर ऑल्ट को प्रेस करके, तो मैंने इस शेप को सेलेक्ट किया, अपने कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस किया और इसको मैंने कॉपी कर दिया। ठीक है। और एक और हम कलर यहाँ से लेते हैं, that is going to be a red. तो मैं यहाँ पे डिफरेंट क्लिक्स करके देखता हूँ, तो जिस पिक्सल का कलर हमें थोड़ा बेहतर लगेगा we will stick to it. So this is looking something good. इसके बाद जी हम एक और कॉपी जनरेट करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और आई ड्रॉपर टूल से यहाँ से कोई कलर लेके देखते हैं। So let's go with a dark one, something like this. ठीक है जी। अब हम इन कलर्स को अपने swatches का पार्ट बनाते हैं। सो swatches की प्रॉपर्टीज़ पैनल में ओपन कर लेता हूँ। अगर आपको swatches नहीं नज़र आ रहे सो ये अब आपको पता चल जाना चाहिए कि विंडोज़ में जाके यहाँ से आप अपने swatches को ओपन कर सकते हैं। So there is the option. इसके बाद जी हम यहाँ पे एक नया फोल्डर क्रिएट करते हैं। सो ये आप देख सकते हैं न्यू कलर ग्रुप। इस न्यू कलर ग्रुप को मैं एक नाम असाइन कर लेता हूँ। हम कहते हैं जी कोटेशन design. ओके प्रेस करते हैं, इसको हाईलाइट करते हैं, यस। अब मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ।
और इसको यहाँ से जी इसमें ऐड कर लेते हैं। ठीक है, मैं दोबारा से इस कलर पे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ से इस फोल्डर को हाईलाइट कर रहा हूँ और न्यू स्वैच इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो ये उसी फोल्डर में इस कलर को भी ऐड कर देगा। बिल्कुल ऐसे ही मैंने इस कलर को सेलेक्ट किया, इस फोल्डर पे क्लिक किया और यहाँ से इसको भी सेम फोल्डर में ऐड कर दिया। सो, अब हमारे तीनों कलर्स एक ही फोल्डर का पार्ट है। अब हम अपने कंटेंट का कलर चेंज करते हैं। सो, मैंने अपने कंटेंट को सेलेक्ट किया और अपने स्वैचेस वाले पैनल को ओपन किया। अब, अब आप जिस कलर पे क्लिक करेंगे ये कलर उसको असाइन कर देगा। सो, अब आप जो समझते हैं कि अगर आपको रेड बेहतर लगता है you can go with red, अगर आपको ग्रे ब्लैक अच्छा लगता है you can go with it, but I think this is more good as compare to red and grey black. और बिल्कुल ऐसे ही जॉन मैंगो को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ और let's go with the same colour. ठीक है, इसके बाद हम एक और इंटरेस्टिंग चीज़ देख लेते हैं जी इसके अंदर। इसको मैं साइड पे मूव करता हूँ, चलें इसको यहाँ पे ही रहने देते हैं। मैं अपने आर्ट बोर्ड को सेलेक्ट कर रहा हूँ, इसकी हम एक कॉपी जनरेट कर लेते हैं। ठीक है, और सपोज़ कर लेते हैं कि हमने यहाँ पे कोई दस कॉपीज़ जनरेट कर ली एक आर्ट वर्क की और आपने उसमें सेम कलर यूज़ किया हुआ है। तो अब आप चाहते हैं कि the colour is not good, आप कलर को चेंज करना चाहते हैं, लेकिन हुआ ऐसे कि जब आपने इस कलर को चेंज किया, फिर इस कलर को चेंज किया और आपने इंडिविजुअली हर एक एक कंटेंट पे जाके क्लिक किया और उसके कलर को इंडिविजुअली चेंज किया। So this is not a good thing. So let's delete all these three colours. ठीक है, हम दोबारा इस पर क्लिक करते हैं, इस फोल्डर पे क्लिक करते हैं और यहाँ से आप ग्लोबल को चेक कर लेंगे, इसका बेनिफिट क्या है उसको देखते हैं अभी। इस ग्लोबल को चेक कर लेते हैं और इस ग्लोबल को चेक कर लेते हैं। और अब मैं इसको भी ये वाला कलर असाइन करता हूँ, इसको भी ये कलर असाइन करता हूँ, इसको भी ये करता हूँ और इसको भी ये करता हूँ। सो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट आती है या आपके बॉस की रिक्वायरमेंट है या आपको लगता है कि इसका कलर चेंज होना चाहिए, तो आपने क्या किया, आपने एक ही स्वॉच को मल्टीपल लेयर्स में अप्लाई किया था। सो अब मैं इस स्वॉच को डबल क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ से जाके हम इसको थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, इसको प्रीव्यू करके देखते हैं। तो आपने उस स्वॉच को जिन जिन लेयर्स पे अप्लाई किया था उसने उन सब लेयर्स को अपडेट कर दिया। So this is the benefit. इसके बाद मैं आपको और एक और इंटरेस्टिंग चीज़ दिखा देता हूँ। हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑलरेडी बनी बनाई स्वॉच लाइब्रेरीज़ हैं। अगर आप इस पैनल के बिल्कुल लेफ़्ट बॉटम पे देखें तो स्वॉच लाइब्रेरीज़ मेन्यू, तो इसमें आपको मल्टीपल कैटेगरीज मिलेंगी। For example you are going to design something for food, so यहाँ पे हम आइसक्रीम स्वॉचेस देखते हैं जी। सो इसने हमें एक और पैनल ओपन कर दिया जहाँ पे आपको डिफरेंट आइसक्रीम स्वॉचेस मिलेंगे। सो आप क्या कर सकते हैं, इसको यहाँ से ड्रैग करें, इसको यहाँ पे प्लेस कर लें आसानी के लिए, ताकि आप क्विकली एक्सेस कर सकें। अगर आप यहाँ पे ज़्यादा चीज़ों को क्लटर नहीं करना चाहते, आप चीज़ों को सिंपल रखना चाहते हैं, तो जब आपको इन कैटेगरी से रिलेटेड स्वॉचेस चाहिए होंगे तो आप उसको ओपन कर लें और यहाँ से उसको अप्लाई करते जाएं। बिल्कुल ऐसे ही डिफरेंट और देखते हैं जी। For example you are designing cartoons और करेक्टर्स, तो स्किन टोन के स्वॉचेस हैं, तो आप इनको बड़ी इजीली यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा और आपको डिफरेंट तरह के स्वॉचेस मिलेंगे। So open your laptop, open your design, colours को चेंज करें, स्वॉचेस क्रिएट करें and have fun with your designs. See you in the next lesson. Thank you so much.